पारा बंकी में पौराणिक लोधेसवर महादेव मंदिर से जल चढ़ा कर वापस लोट रही कावडियों से भरी पिकप हाथसे का सिकार हो गई आपको बता दे कि कावडियों से भरी पिकप काफी तेज थी जिसके चलते वा आनियंत्रित होकर सड़क किनारे पलड गई इस हाथसे में पिकप सवार पांच कावड यात्री घायल हुए जिसमें से एक की हालत गंभीर बताई जा रही है आपको बता दे कि हाथसे के बाद मौके पर पहुचे इस थानी लोगों ने सभी घायलों को इलाज के लिए सामुदाएक सौस सकेंडर में भरती कराया जहां डॉक्टरों ने एक के इलाज के लिए उसे जिलाय अस्किताल रिपर किया ब्यूर रिपोर्ट आई पियर